नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तुलसी की पूजा के नियम तुलसी की पूजा करने के फायदे दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं हिंदू सनातन धर्म में तुलसी को पूजनिय माना जाता है इसलिए आपको लगभग हर एक हिंदू के घर में तुलसी देखने को मिल जाएगी ऐसा माना जाता है कि तुलसी की नित्य पूजा अर्चना करने से माता लक्षमी के आशिरवाद की प्राप्ती होती है और हमारे घर में धनसंपदा बढ़ती है लेकिन तुलसी की सही तरीके से पूजा करना अत्यंत आवश्यक होता है अगर आप गलत तरीके से तुलसी की पूजा करते हैं तो वह लागदाई नहीं होती है इसलिए आज हम आपको इस आर्टिकल में तुलसी की पूजा करने के नियम और सही तरीका बताने वाले हैं तो यह महत्वपून जानकारी पाने के लिए हमारा यह विडियो अंत तक जरूर देखे तुलसी की पूजा के नियम अगर आप नियमित रूप से तुलसी में जल अर्पित करते हैं तो इस बात का ध्यान रखे की रविवार के दिन तुलसी में जल अर्पित न करे अगर आप शाम के समय तुलसी की पूजा करते हैं तो तुलसी के दर्शन दूर से ही करे शाम के समय पूजा करने के बाद तुलसी के पौधे को स्पर्ष न करे तुलसी पूजा में दीपक जलाने के बाद अक्षत चावल अवश्य अर्पित करे अगर कोई महिला तुलसी की पूजा करती है तो उन्हें अपने बाल बांध कर तुलसी की पूजा करनी चाहिए खुले बाल रखकर महिलाओं को तुलसी की पूजा नहीं करनी चाहिए अगर आपके घर में भी तुलसी मौजूद है तो अन्य देवी देवता की तरह तुलसी माता को भी चुनरी ओढ़ानी चाहिए और समय समय पर चुनरी को बदलना चाहिए कई बार घर के सदस्य अलग-अलग तुलसी को जल अरपित करते हैं इस वजह से तुलसी में काफी जल अरपित हो जाता है अधिक जल के कारण तुलसी सुखने लगती है और अपने आंगन की तुलसी सुखना अच्छी बात नहीं है यह अशुभ माना जाता है इसलिए इस बात का भी विशेश ध्यान रखे की आपके घर की तुलसी सुखन पाए तुलसी पूजा हमेशा सुखन या शाम सनान आधी करने के बाद शुद्ध होकर करनी चाहिए तुलसी पूजा में हमेशा गाय के घीका इस्तिमाल करे तथा सुखन और शाम दोनों समय दीपक प्रजवलित करे तुलसी पूजा करने के बाद तुलसी माता की परिक्रमा अवश्य लगाए अगर आप अपने घर में गुरुवार के दिन तुलसी का पौधा लगाते हैं तो अतियुक्तम और शुभ माना जाता है इसके अलावा कार्तिक महीने में तुलसी लगाना शुभ माना जाता है अगर आप अपने घर में तुलसी लगाना चाहते हैं तो गुरुवार और कार्तिक महीने में लगा सकते हैं संध्या के समय अगर आप तुलसी पूजा करते हैं तो तुलसी के पौधे को छूना वर्जित माना जाता है तुलसी की पूजा करने के फायदे तुलसी पूजा करने से माता लक्षमी के आशिरवाद की प्राप्ती होती है ऐसा माना जाता है कि रोजाना तुलसी पूजा करने से हमें धन की प्राप्ती होती है और आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है इसके अलावा नियमित रूप से तुलसी पूजा करने से स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है रविवार को तुलसी में दीपक जलाना चाहिए या नहीं? जी नहीं, रविवार के दिन तुलसी में जल चढ़ाना तथा दीपक जलाना वर्जित माना जाता है इसलिए रविवार के दिन तुलसी में दीपक नहीं जलाना चाहिए तुलसी में जल किस दिन नहीं देना चाहिए तुलसी में जल आप किसी भी दिन दे सकते हैं लेकिन सिर्फ रविवार के दिन और एकादशी के दिन आपको तुलसी में जल नहीं चड़ाना चाहिए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद